इंग्लिश सीखने का एक अद्भुत मौका है, जिसमें ना किताब की ज़रूरत है, ना कोई मेहनत होने वाला, ना कोई समय देना होगा, ना रट्टा मारना होगा। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपको यूट्यूब में जाके वीडियो भी सर्च नहीं करना होगा। तो एक बात को पहले कहने, कहना चाहता हूँ, आपके जो कमेंट्स आते हैं, मैं पाँच साल से यूट्यूब में हूँ, करीब करीब दो करोड़ से ज़्यादा लोग वीडियो देख चुके हैं और साढ़े छह लाख के करीब सब्सक्राइबर हैं। तो आप लोगों के कमेंट्स और रिक्वेस्ट का ये परिणाम है, यह अद्भुत कोर्स, मैं यही बोल सकता हूँ। और इस कमेंट्स कैसे है, उसमें से पाँच कमेंट्स मैंने आपके लिए चुन के रखे हैं। पहले कमेंट्स को हम देख लेते हैं। बोलता है कि मेरा पढ़ाई गाँव में हुआ है, इसलिए मैं अंग्रेजी सीख नहीं पाया। ये बहुत सारे कमेंट्स इस तरह के थे। अब सही आते हैं, ये गाँव का देश है, लोग गाँव से ही आते हैं, गाँव में अंग्रेजी की पढ़ाई नहीं होती है, जिसके लिए ये प्रॉब्लम आता है। दूसरा क्या है, बहुत सारे लोग केवल रेलवे की इसलिए तैयारी करते हैं कि उनकी अंग्रेजी कमजोर है। सच्चाई में यह है कि अंग्रे-, अंग्रेजी आता ही नहीं है, दिल में एक गजब सा डर बैठा हुआ है और इसलिए रेलवे छोड़ के कोई कंपटीशन दे ही नहीं पाते हैं, क्या कि मैक्सिमम में है। बहुत लोगों का इच्छा तो है अंग्रेजी सीखने का, लेकिन काम धाम के चक्कर में समय ही नहीं है कि अंग्रेज-, English सीखे, कुछ और अपने लिए कुछ और भी सोचे। कुछ लोग हैं कि अंग्रेजी पढ़ने से डरते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन कुछ भी नहीं हो पा रहा है। और कुछ लोग हैं तो काम चलाओ अंग्रेजी तो बोल लेते हैं, लेकिन अंग्रेजी ग्रामर उतनी अच्छी तरह से नहीं आता है, जिसलिए परीक्षा वगैरह में तो आप फराटे अंग्रेजी बोल रहे हैं, लेकिन अंग्रेजी की ग्रामर की ज्ञान नहीं है तो कोई काम का नहीं है। तो ऐसा क्या है इस कोर्स में, फिर से बोलता हूं, जो आपके हर दिन के 10 मिनट अगर आप देते हैं 2 से 3 महीने तक, तो आप अंग्रेजी समर्थ हो जाते हैं। अंग्रेजी समर्थ मतलब किसी भी कंपटीशन में हिस्सा लेने में आपको डर नहीं लगता, आप एवरेज से ऊपर के लेवल में आ जाते हैं, केवल 10 मिनट। और मैं आपको यह बताना चाहता हूं आपको क्या नहीं करना है। जैसे आपको अंग्रेजी की कोई किताब नहीं खरीदनी है, नहीं खरीदनी है, खरीदनी नहीं है, नहीं खरीदनी है। दूसरा है, ना कोई नोट्स बनाना है, ना कोई रट्टा मारना है, नहीं करना है ये सब काम। आपको यूट्यूब में जाके, जैसे मैं बोला, कोई वीडियो भी सर्च नहीं करना है और आपसे कोई एक रुपया भी मांगने वाला नहीं है। और केवल 10 मिनट देंगे तो एक सप्ताह के अंदर ही समझ में आएँगे कि आप में परिवर्तन क्या हो रहा है। तो फिर हम इस चीज को ऐसे बोलना चाहते हैं कि आप किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं, कोई भी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, अगर आप में अंग्रेजी सीखने की इच्छा है, यहाँ तक कि अगर आप अपने बच्चों को, माताएं बहनें जो पिताएं हैं जो है, उन्हें मार्गदर्शन देना चाहते हैं, तो ये कोर्स जो है इन सारे बातों को जेहन में रखकर बनाया गया है। तो ये सबके लिए है, सबके लिए है ये। और आपको करना क्या है, अब इस जब इस सवाल पे आते हैं तो सबसे पहले एक चीज आप बता देता हूं, आप जब चाहे पढ़ाई छोड़कर जा सकते हैं, कोई आपको रोकने वाला नहीं है। जब चाहे फिर से पढ़ाई शुरू कर सकते हैं। हाँ, यहां पर एक है कि अगर आप फिर उसके बाद सीट अवेलेबल होगा नहीं होगा तो आप नहीं आ सकते हैं फिर। लेकिन आप अब अभी से समझ लीजिए, कभी भी कहीं भी खाली मोबाइल निकालना है, 6 से 10 मिनट कुछ देखना है, वो वीडियो भी हो सकता है, कुछ आ, क्या कहते हैं एनिमेशन के कुछ चीजें हो सकते हैं, और देखने के बाद एक टेस्ट देना है, बस इतना ही करना है हर दिन का। आप 10 मिनट तो ऐसे ही बिता देते हैं, अरे बाथरूम में बैठे हैं महाराज, शिट मार रहे हैं, कर लीजिए ना, क्या मतलब है 10 मिनट। हमारे भारतवर्ष में तो 10 मिनट की कोई कीमत कम से कम मुझे तो नहीं लगता है। और कैसे करना है, बस यहीं पर लिंक आ जाएगा। लेकिन पहले आप जान लेते हैं कि यहीं पे लिंक आएगा, अभी अगले 1 मिनट के अंदर में लिंक आ जाएगा, इसलिए कोई चिंता की बात नहीं है। अंदर आप जाएंगे तो क्या देखेंगे, जैसे देखेंगे आज का जैसे है ये 5 मिनट की वीडियो, 5 नहीं है 7 मिनट की वीडियो है। इस वीडियो को ध्यान से देखें और देखने के बाद 2 मिनट की टेस्ट दें। नियम बस इतना ही है इसमें कि आप वीडियो देखिए और टेस्ट दीजिए, बस। हर दिन का वीडियो वहीं मिलेगा, जिस दिन नहीं होगा उस दिन बोला जाएगा कि मतलब रिवीजन के लिए खाली टेस्ट रहेगा, इतना ही है और इसी में सारा कुछ हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात है, माने तो ठीक है, नहीं माने भी तो ट्राई करने में क्या जाता है, बस इतना। जो यहां तक पहुंच चुके हैं, जो यहां तक नहीं पहुंचे उन्हें तो वो जान ही नहीं पाए, ठीक है ना। तो आशा करता हूं कि ये बातें, मेरी कोशिश जो है, एक कमेंट्स करके मेरे उत्साह को जरूर बढ़ाइएगा। और 6-7 दिन के बाद अगर आपको कोई दिक्कत आ रहा है, कमेंट्स करके मुझे जरूर बताएंगे कि आप इसमें हमें बताएंगे कि और भी हम कैसे इसमें ज्यादा से ज्यादा इसका इंप्रूवमेंट कर सकें। तो आपने समय दिया, इसलिए आप सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। और इसके साथ ही जिन्हें भी अंग्रेजी सीखने की प्रॉब्लम है, जिन्हें भी दिल में चाहत है अंग्रेजी सीखने के लिए, आप उनके तरफ अपना हाथ बढ़ा दीजिए, बस इसे दे दीजिए, लोग चुपके से भी सीख लेंगे, ठीक है ना। 10 मिनट तो सबके पास है।